कार्तिक पुल्णिमा के दिन भगवान विश्णू ने मानुव जीवन को बचाने के लिए मतस्य अउतार लिया था। हिंदू पुरानों के अनुसार एक समय ऐसा आया था जबकि धर्ति पर भायानक वर्षा हुई थी जिसके चलते संपुर्ण धर्ति जल्म डूब गई थी। लेकिन सिर्फ केलाश परवत की चोटी और ओमकारिश और इस्थित मारकेंडे रिशी का आश्रम ही नहीं डूब पाया था। आवोज जानते हैं मत्या उतार की शुब कथा। द्रविड देश के राजश्री सत्यवरत करतमाला नदी में इसनान कर रहे थे। जब उन्होंने अंजली में जल लिया तो उनके हाथ में एक छोटी सी मसली आ गई। राजा ने मसली को पुना नदी के जल में छोड़ दिया। छोड़ते ही मसली ने कहा राजा नदी के बड़े बड़े जीव छोटे शोटे जीवों को खा जाते हैं। मुझे भी कोई मार कर खा जाएगा, क्रपया मेरे प्राणों की रक्षा करें। यह सुनकर राजा को बड़ा आश्चेर हुआ, उन्होंने मसली को अपने कमंदल में डाल दिया। लेकिन एक रात में मसली का शरीर इतना बढ़ गया कि कमंदल छोटा पढ़ने लगा। तब राजा ने मसली को निकाल कर मटके में डाल दिया। वहाँ भी मसली एक रात में बढ़ी हो गई। तब राजा ने मसली को निकाल कर अपने सरोवर में डाल दिया। अब वह निश्चिन्त थे कि सरोवर में वह सुईधापूरन तरीके से रहेगी लेकिन एक ही रात में मचलीर के लिए सरोवर भी छोटा पढ़ने लगा यद देखकर राजा को घोरा चिरुआ तब राजा समझ गए कि यह कोई साधरान मचली नहीं है उन्हों ने उस मचली के समक्ष हाद जोड़ कर कहा कि मैं जान गया हूं की मिश्चिति आप कोई महान आत्मा है यदि है बात सत्य है तो करपह करके बताए कि आपने मदस्य का रूप क्यों धारन किया है तब राजश्री राजा सत्य वरत के समक्ष भगवान विश्णू ने प्रकट होकर कहा कि है राजन हाई ग्रिव नामक देतने वेदों को चुरा लिया है जगत में चारो और अज्ञान और अधर्म का अंधकार फेला हुआ है मैं हाई ग्रिव को मारने के लिए हाई ग्रिव का रूप धारन करूँगा आज जिसे सात्वे दिन भूमी जल के प्रलै से समदर में डूप जाएगी तब तक तुम एक नोका बनवाओ और समस्त प्राणियों के सुट्म शरीर तथा सब प्रका के बीज लेकर सब तरीशियों के साथ उस नोका पर चढ़ जाना प्रचंड आंधी के करण जब नाव डगबागाने लगेगी तब मैं मतथ सी रूप में तुम सब को बचाऊंगा तुम लोग नाव को मेरे सिंग से बांद देना तब प्रले के अंततक में तुम्हारी नाव खीषता रहूँगा उस समय भगवान मतथ से नोका को हिमाले की चोटी से बांद दिया था उस चोटी को आज नोका बंध कहा जाता है प्रले का प्रकोप शांत होने पर भगवान विश्णू ने है ग्रिव का वद करके उस से वैद छिनकर ब्रहमा जी को पुनः दे दिये भगवान ने जल प्रले समापत होने पर राजा सत्ति वरत को वैद का ग्यान वापस दिया राजा सत्तिवरत ग्यान विज्ञान से युक्त होकर बैवश्वत मनु कहलाए उक्त नोका में जो बज गए थे उनी से संसार में जीवन चला उन लेखनी हैं कि हाईगरिव अवतार में भगवान विश्णु की गरदन और मुख गोड़े के समान थे धन्यवाद वैब दुनिया की सभी से अपील है कि भीड भार से बचे, मास्क पहने वो सैनेटाइजर का इस्तमाल करें साथ ही सोशल डिस्टंसिंग का पूरा पालन करें